BPSC teacher special top thirty question topic wise, यानी टॉपिक वाइज टॉप थर्टी क्वेश्चन के साथ हम आपके बीच में हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आज हम जिस टॉपिक के साथ हैं वो टॉपिक आपके सामने स्क्रीन पे है, रोग और उनके कारक, लक्षण, रोग से प्रभावित अंग और आधुनिक चिकित्सा से संबंधित वैज्ञानिक खोजें। ये तीनों एक ही टॉपिक का हिस्सा है। देखिए, रोग है तो वह किसी न किसी अंग में होता होगा, तो उसे इस इसलिए रोग, कारक, अंग और उसी से संबंधित जो प्रमुख वैज्ञानिक खोज हैं, इस ये है आज का हमारा विशेष टॉपिक। तो शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न हम इसका देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके लिए, किस रोग से आंख प्रभावित होता है? हमारा आंख किस रोग से प्रभावित होता है? आ, सबसे पहले थोड़ा देखिएगा, आंख में जो है एक तो दोष पैदा होता है, एक रोग पैदा होता है। तो दोष के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, फिजिक्स में पढ़े होंगे, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, अबिंदुकता। तो ये जो है आंख में दृष्टि परास जो आंख का होता है अनंत से 25 सेंटीमीटर से लेकर अनंत तक की दूरी को, उसमें जब किसी तरीके पर रखी हुई वस्तु को अगर आंख अवलोकन करने में सक्षम नहीं होता है तब हम उसे दोषपूर्ण आंख कहते हैं। और एक अब है रोग, यह किसी के कमी से होता है अथवा आंख में किसी तरीके की बीमारी पैदा हो जाता है तब होता है। तो सबसे पहले थोड़ा सा हम इसकी भी चर्चा कर लें, यह भी काफी महत्वपूर्ण है। निकट दृष्टि दोष, निकट दूर, इसे देखिए, इसको दूर करने के लिए दूर उत्तल लेंस का चश्मा चाहिए, इसको दूर करने के लिए निकट अवतल का चाहिए, इसको दूर करने के लिए द्विफोक्सी, ये वृद्धावस्था में होता है, ये द्विफोक्सी लेंस, और इसको दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस।
इसमें देखिए निकट की वस्तु स्पष्ट, निकट दृष्टि दोष में क्या निकट साफ दिखाई देगा, दूर की नहीं देख पाएंगे। दूर में दूर साफ दिखाई देगा, निकट का नहीं देख पाएंगे। जरा में क्या होता है, न निकट का देख पाएंगे साफ साफ, न दूर का देख पाएंगे। सिलियरी पेशियों में खिंचाव होने के कारण ऐसी बीमारी पैदा होती है। और अबिंदुकता में क्या है कि क्षैतिज ऐसे ही रखा हुआ अगर वर्टिकल और एक ऐसा रखा है, तो जब आप क्षैतिज देख रहे होते हैं तो आप वर्टिकल नहीं देख पाते हैं, और वर्टिकल देख रहे होते हैं तो हॉरिजॉन्टल वाला नहीं देख पाते हैं। इस दोष को कहते हैं अबिंदुकता। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं जो हमारा क्वेश्चन है इसके अनुसार कि आंख को प्रभावित करने वाला रोग कौन है। तो देखिए पहला है ट्रैकोमा, ये प्रभावित करता है, रतौंधी यह भी प्रभावित प्रभावित करता है, और कंजक्टिवाइटिस। ये तो रतौंधी हम लोग जानते हैं विटामिन ए की कमी से होने वाला, आंख में होने वाला रोग है। इसके अलावे ट्रैकोमा, कंजक्टिवाइटिस ये भी आंख में ही होते हैं। इस तरीके इससे आ, हमारा आंसर बनता है ऑल ऑफ this, अर्थात जिस अंग से आंख प्रभावित होता है, सॉरी जिस रोग से, वह चारों है, सॉरी तीनों है। अगला सवाल हमारे लिए है, सवाल नंबर दूसरा है, मधुमेह डायबिटीज से कौन सा अंग प्रभावित होता है? डायबिटीज से हमारा अग्न्याशय प्रभावित होता है। डायबिटीज से प्रभावित होने वाला अंग है कौन? अग्न्याशय। तीसरा क्वेश्चन बगैर देर किए हुए हम देखते हैं, और तीसरा सवाल हमारे लिए है, किस रोग में रक्त कोशिका प्रभावित होती है? किस रोग में रक्त कोशिका प्रभावित होती है? ऑप्शन है आपके पास फाइलेरिया, मलेरिया, स्कर्वी और इनमें से कोई नहीं। सबसे पहले देखिए फाइलेरिया से प्रभावित प्रभावित होता है हमारा लासिका, लसिका पर्व। फाइलेरिया से कौन प्रभावित होता है? लसिका पर्व। क्वेश्चन क्या है? रक्त कोशिका प्रभावित होना चाहिए। मलेरिया से प्रभावित होता है रक्त कोशिका, और स्कर्वी दांत मसूड़ा में आप देखते होंगे जब स्कर्वी बीमारी किसी को हो तो उसमें पल्स आते हैं, खून बहते बहना शुरू होता है, यानी बार बार थोड़ा सा कभी सूजन हो जाता है और फूल बहना, खून आना शुरू होता है। तो इस तरीके से हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा? मलेरिया। यानी रक्त कोशिका को प्रभावित करने वाला बीमारी है कौन? मलेरिया। अगला देखते हैं हम, अगला सवाल है हमारा, कौन सा रोग फेफड़े को प्रभावित करता है? अब फेफड़े को जो प्रभावित करने वाला रोग है, थोड़ा सा नजर डालते हैं कि पहले रोग पर एक बार, पीलिया। देखिए जॉन्डिस की बीमारी है और यह यकृत को प्रभावित करता है। किसको करेगा यह? यकृत को।
जॉन्डिस होता है। और यही जब हमारा जब अटैक करते रहता है तो इसको, इसके बाद यानी जब इसके स्टेज बढ़ने लगते हैं तो यह बहुत खतरनाक रोग हो जाता है। अस्थमा, इससे हमारा फेफड़ा श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। फेफड़ा को प्रभावित करता है हमारा कौन, सॉरी फेफड़ा को प्रभावित करने वाला है टीबी। टीबी को किसके, इसका फुल फॉर्म होता है ट्यूबरक्यूलोसिस। ट्यूबरक्यूलोसिस, इसे क्षय रोग भी कहते हैं और तपेदिक भी बोलते हैं। क्षय रोग और तपेदिक नाम से भी इसको जानते हैं। टीबी को पांडु रोग भी बोलते हैं। तो देखिए टीबी के लिए यह एक जीवाणु जनित रोग है। जीवाणु किस जीवाणु से होता है? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस। जिस जीवाणु से टीबी होता है उसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस। अब टीबी शब्द जो आया इसी से आया, ये ट्यूबरक्यूलोसिस है ना, इसलिए इसका नाम पड़ा टीबी। तो इसको हमको अगर पूछा जाएगा कि किससे है तो आप इसी को याद रखिए कि जीवाणु से होता है, विषाणु से होता है, तो टी के साथ बी लगा हुआ है, बी फॉर बैक्टीरिया, यानी बैक्टीरिया से होता है। कौन सा बैक्टीरिया से होता है? तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस बैक्टीरिया से होता है और यह श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, फेफड़ा को प्रभावित करता है। और इसको बचपन में बच्चों को बीसीजी का टीका दिया जाता है इस बीमारी से बचने के लिए। बीसीजी का जो टीका है वो है बैसिल कैलमेट ग्यूरिन, इसका फुल फॉर्म होता है बैसिल क्यूलमेट गुरमिन। अब देखिए पीलिया, हमारा पीलिया से कौन सा यकृत प्रभावित होता है? अस्थमा से श्वास नली प्रभावित होता है और मिर्गी जब आता है तो पूरा नस तस देखते होंगे जिसका आता है वो अंगीठी मारने लगता है, तो नाड़ी तंत्र को प्रभावित करता है। पांचवा सवाल हमारे लिए है, पांचवा सवाल है लैंड एस्टीन एवं वीनर ने निम्न में से किसकी खोज की थी? लैंड एस्टीन एवं वीनर साहब का खोज है आर एच फैक्टर। यह एक विशेष फैक्टर है जिसकी सहायता से ब्लड में ग्रुप को निर्धारित करने में काफी मदद मिलती है। तो इसको इन्होंने दिया था लैंड एस्टीनर साहब और वीनर ने भी। गौरतलब हो कि लैंड एस्टीनर साहब ने ही ब्लड ग्रुप को भी बांटा चार वर्गों में, तो O A B A B, O A B और ए बी वर्ग में बंटवारा किया था इसी आरएच फैक्टर के आधार पर लैंडस्टीनर साहब ने, और इसके खोजकर्ता भी हैं लैंडस्टीनर और वीनर। डीएनए के खोजकर्ता की बात होगी तो डीएनए के खोजकर्ता है वाटसन एवं क्रिक। डीएनए के खोजकर्ता कौन है? वाटसन एवं क्रिक। वहीं आरएनए के खोजकर्ता है आर्थर वर्ग एवं वाटसन। वाटसन दोनों में कॉमन है, ध्यान में रखना है, वाटसन कॉमन है, क्रिक के साथ मिलकर के डीएनए की खोज करते हैं और आर्थर के साथ मिलकर आरएनए की खोज करते हैं। DNA deoxyribonucleic acid, RNA ribonucleic acid, deoxy केवल हटा देना है तो आपको आरएनए प्राप्त हो जाएगा। अगला है उसमें हैजा। हैजा की खोज किया रॉबर्ट कोच ने, और रॉबर्ट कोच ने हैजा की खोज किया था। हैजा को कलरा बोलते हैं, है ना, कलरा होता है और इसमें उल्टी दस्त उस्त होने लगता है, शरीर में बहुत तेजी से जल की कमी होने लगती है, डिहाइड्रेशन होने लगता है। और एक वक्त था कि हैजा के कारण भारत में बहुत, यानी यह महामारी का रूप ले लेता था, यानी जल्द में ही बहुत कम समय में बहुत लोगों के अंदर यह तेजी से फैलने वाला संक्रामक रोग है। और इसका कारण क्या होता है? दूषित भोजन। दूषित भोजन करने से यह बीमारी हो फैलती है। अगला हमारा मिलान करना है, एक तरफ खोज है, दूसरी तरफ खोज करता है। विटामिन डी, अब विटामिन डी के खोजकर्ता कौन है? इसको पहले हम लोग देखते हैं। विटामिन डी हॉपकिंस, यानी पहला का आंसर हो जाएगा आपका सी। उसके बाद है गर्भ निरोधक दवा पिनकस। गर्भ निरोधक दवा किसने दिया? पिनकस ने। रेडियम सब लोग जानते ही होंगे, मैडम क्यूरी के साथ रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने की और इसके लिए उन्होंने बहुत बहुत मशक्कत की थी। इसी खोज के लिए मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार भी मिला। नोबेल पुरस्कार मिला मैडम क्यूरी को। और गौरतलब हो कि एक ऐसा, ऐसे विशेष वैज्ञानिक हैं जिनको केमिस्ट्री और फिजिक्स दोनों के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। खास बात यह भी है कि इनके परिवार में इनको, इनके पति को, इनके दामाद को और इनकी बेटी को, यानी चार चार लोग ऐसे हैं जिन्होंने नोबेल खिताब जीता है। फिलहाल आगे देखते हैं हम कि रेबीज का टीका किसने बनाया था? लुई पाश्चर ने। अब मिलाइए आप, विटामिन डी हॉपकिंस, गर्भ निरोधक दवा Pincus, radium madam Curie, rabies का टीका लुई पाश्चर। आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, सी डी ए बी।
सवाल नंबर सातवां आपके लिए है, किसकी खोज का श्रेय रॉबर्ट कोच को जाता है? यानी आपके सामने जो चार विकल्प हैं इनमें से किसकी खोज रॉबर्ट कोच ने की थी? विटामिन सी है, विषाणु है, जेनेटिक कोड है, हैजा है। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि विटामिन सी की खोज किया था ए होइस्ट और टी फ्रेलिच ने। ए होइस्ट और टी फ्रेलिच ने 1912 में। विषाणु की खोज किया इवानोवास्की। हैजा की खोज किया था रॉबर्ट कोच ने। और जेनेटिक कोड, जेनेटिक कोड के खोजकर्ता रहे हैं कौन? हरगोविंद खुराना। ठीक है, अगला सवाल हमारे लिए है, प्रथम परखनली शिशु को विकसित करने का काम किया था स्ट्रेप्टो और रॉबर्ट एडवर्ड्स दोनों ने। स्ट्रेप्टो और रॉबर्ट एडवर्ड्स दोनों इसमें है, अर्थात इसका आंसर सी हो जाएगा। जहां तक सवाल अल्फ्रेड नोबेल का है, अल्फ्रेड नोबेल ने बहुत तो कार्य किए हैं भौतिकी के जगत में, जो मतलब इनके कार्य काफी महत्वपूर्ण रहे हैं। पीछे देखते हैं हम थोड़ा सा। अल्फ्रेड नोबेल ने नाइट्रोग्लिसरीन की खोज की, डायनामाइट का निर्माण किया और गौरतलब हो कि इनके ही सम्मान में, इनके ही द्वारा जो इन अपनी संपत्ति का जो इन्होंने पेटेंट कराया था, इस से 1901 ईस्वी से प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। गौरतलब हो, नोबेल पुरस्कार जब शुरुआत में देने की बात थी तो शुरुआती नोबेल पुरस्कार में आता था, पांच क्षेत्रों में दिए जाते थे। अभी वर्तमान में छह क्षेत्रों में यह नोबेल पुरस्कार मिलता है। पांच क्षेत्र कौन कौन है? तो भौतिकी था, रसायन था, चिकित्सा विज्ञान था और साहित्य था और शांति था। लेकिन बाद में चल करके इसे अर्थशास्त्र भी में भी जोड़ा गया और अभी वर्तमान में छह क्षेत्रों में यह पुरस्कार दिया जाता है। नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के सम्मान में दिया जाता है। नौवां सवाल हमारे लिए है, कौन सा रोग कवक द्वारा नहीं होता है? आपके सामने जो स्क्रीन पे है इसमें कवक के द्वारा कौन सा रोग नहीं होता है? ध्यान से देखना है। दाद, खाज, खुजली, गंजापन, ये सब तो है। दाद है, खाज है, खुजली है, गंजापन है, दम्मा है, एथलीट फुट है, मदुरा फुट है, सब के सब किसके द्वारा है? कवक के द्वारा। इसमें कौन सा कवक के द्वारा नहीं है? निमोनिया। निमोनिया कवक के द्वारा नहीं होता है।
ध्यान में रखना है, कवक के द्वारा यह नहीं होने वाला है। कौन? न्यूमोनिया। तो न्यूमोनिया का कारण क्या है? न्यूमोनिया एक जीवाणु जनित रोग है। किस जीवाणु से होता है? डिप्लोकोकस न्यूमोनी। डिप्लोकोकस न्यूमोनी से न्यूमोनिया बीमारी होती है और इससे प्रभावित अंग है श्वसन तंत्र को यह प्रभावित करता है। खांसी इसके प्रमुख लक्षण है निमोनिया होने का, खांसी होना। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर दसवां आपके लिए, और दसवां सवाल है कौन यौन संपर्क से उत्पन्न होने वाला रोग है? यौन संपर्क से उत्पन्न होने वाला रोग इसमें से है सिफिलिस। देखिए क्षय रोग तपेदिक है जिसकी चर्चा पीछे हमने किया। आ, यह ट्यूबरक्लोसिस है, यानी एक बैक्टीरिया जनित रोग है। बुबोनिक रोग की भी चर्चा पीछे की गई थी, हालांकि अभी फिर से एक बार देख लेते हैं। प्लेग है, आ, प्लेग को ही कहते हैं बुबोनिक रोग, और यह पैस्टुरेला पेस्टिस, पैस्टुरेला पेस्टिक नामक जीवाणु से होता है और यह जीवाणु का जो मूल घटक सॉरी वायरस से आ, ये प्लेग होता है। नहीं, वायरस से नहीं है, जीवाणु का ही रोग है, तो जीवाणु जनित रोग है। और इसमें है हमारा कौन कि किसके द्वारा यौन संपर्क से कौन सा रोग होता है, तो इसका आंसर होगा सिफिलिस। अगला सवाल हम देखते हैं, कौन सा रोग दूषित भोजन से उत्पन्न होता है? दूषित भोजन से जो रोग उत्पन्न होता है इसको ध्यान से देखिए। दूषित भोजन करने से आपको डिप्थीरिया होती है। और तपेदिक का कारण पीछे हमने देखा। अब हर्पिस के लिए ध्यान में रखना है, यह विषाणु जनित है, त्वचा में उत्पन्न होता है, त्वचा में पूरे दाने दाने टाइप के आ जाते हैं। कौन सा, कौन एक संक्रामक रोग है? संक्रामक रोग कहते हैं किसको है? जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलते हैं। अब उसमें फैलाने के लिए वेक्टर होते हैं, उसके वाहक होते हैं जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं। कभी अब उसका वाहक हवा जब बन जाए तो हवा ही अगर वाहक हो जाए तब समझा जाता है कि यह बहुत महामारी टाइप का फैल जाता है। फिलहाल अभी हम लोग जो देखते हैं कि इसमें से कौन संक्रामक रोग है। कोढ़, यह एक माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री, माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री नामक बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाला रोग है और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, यानी यह बीमारी संक्रामक है, यानी इसको आप क्या कहेंगे, संक्रामक है। यह इन्फ्लुएंजा, यह भी संक्रामक है। यह एक वायरस से है और ऑर्थोमिक्सो, ऑर्थोमिक्सो वायरस से यह उत्पन्न होता है। यह क्या, क्या है? संक्रामक रोग है, यानी ये भी संक्रामक हो गया। और काउपॉक्स यह वैसीनिया नामक वायरस से है, यह भी संक्रामक है। पहले हमें तो देखना है कि कोढ़ के अलावे जो इन्फ्लुएंजा और काउपॉक्स ये, ये है बैक्टीरियल, यह वायरल, लेकिन तो तीनों है क्या? तो तीनों है कंटेजियस, संपर्क में आने पर होने वाला यानी संक्रामक, यानी तीन, तीनों क्या है हमारा संक्रामक, इसलिए इसका क्या आंसर हो जाएगा? ऑल ऑफ these. अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा रोग जीवाणु जनित नहीं है? यानी जीवाणु जनित रोग इसमें से देखिए चेचक, चेचक के अलावा क्षय रोग, डायरिया और टाइफाइड तीनों जीवाणु जनित है। चेचक स्मॉल पॉक्स है और यह कौन सा है? विषाणु जनित रोग है, विषाणु जनित रोग है, इसको बड़ी माता बोल, भी बोलते हैं। अब यह लगभग खत्म हो चुका है, उन्नीस सौ उन्यासी में ही इसको विश्व से मुक्त मतलब कहा दिया, घोषणा कर दिया गया कि बड़ी माता बीमारी से पूरी दुनिया मुक्त हो चुकी है, अर्थात इसको अब समाप्त समझा जाता है। कब कहा गया? अगर आपसे ये पूछा जाए कि चेचक से, बड़ी माता से या स्मॉल पॉक्स से दुनिया को मुक्त घोषित कब कर दिया गया? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में। अब डायरिया देखिए, डायरिया ई कोलाई नामक जीवाणु से फैलता है। टाइफाइड जिसको मोती झरा भी कहते हैं, थोड़ा सा ध्यान में रखना है, उसको जो कोष्ठ में नाम लिखा गया है इसको देखिए ध्यान से, टाइफाइड को मोती झरा भी बोलते हैं। और यह साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से फैलने वाला रोग है, सॉरी होने वाला रोग है। तो इस तरीके से डायरिया और टाइफाइड, डायरिया और टाइफाइड किससे हो रहे थे? जीवाणु से हो रहे थे। क्षय रोग भी जीवाणु से होते हैं, तो इसमें जीवाणु जनित नहीं कौन है? चेचक। तो क्षय रोग, डायरिया और टाइफाइड जीवाणु से थे। अगला सवाल देखते हैं, चौदहवां क्वेश्चन है हमारा, कौन सा रोग आंत को प्रभावित, किस रोग से आंत प्रभावित होता है? अतिसार और हुकवर्म, ये दो ऐसे हैं जो आंत को प्रभावित करते हैं। और टाइफस फीवर जो है वह शरीर पर दाने इसमें होता है। तो ये केवल टाइफस फीवर ही है जिसमें कि आंत का प्रभाव, आंत पर इसका प्रभाव नहीं पड़ता है, इसका प्रभाव शरीर पर दाने दाने आते हैं इससे। अगला क्वेश्चन है हमारा, लिस्मानिया डोने डोनोवेनाई, लिस्मानिया डोनोवेनाई नामक प्रोटोजोआ से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? लिस्मानिया डोनोवेनाई, सबसे पहले बोर्ड पर जब जो जो हमारा है निद्रा रोग है, काला ज्वर है और पायरिया है, तो हम एक नजर डालते हैं काला ज्वर किससे होता है। काला ज्वर होता है आपका लिस्मानिया डोनोवेनाई नामक प्रोटोजोआ से। यानी पहले तो अगर आपसे यह पूछा जाए कि अगर कालाजार, कालाजार, काला ज्वर भी कहते हैं, ब्लैक सिकनेस के नाम से भी जाना जाता है, यह किससे उत्पन्न होता है? प्रोटोजोआ से। किस प्रोटोजोआ से उत्पन्न होता है? लिस्मानिया डोनोवेनाई प्रोटोजोआ से। अब इस प्रोटोजोआ का वाहक मक्खी कौन है? सैंड फ्लाई। वाहक मक्खी कौन है? Sand fly. तो ध्यान में रखना है, इसका अगर पूछा जाए कि कालाजार का वाहक मक्खी कौन है तो उत्तर देंगे सैंड फ्लाई। अब थोड़ा नजर डालिए, निद्रा रोग जो आपका विकल्प था, निद्रा रोग भी प्रोटोजोआ रोग ही है और यह किस मक्खी से? सीसी मक्खी से। यानी निद्रा रोग का वाहक मक्खी कौन है? सीसी मक्खी है। और किस प्रोटोजोआ से होता है? तो वह प्रोटोजोआ है ट्रिटनोसोमा गोम्बियंस। ट्रिटनोसोमा गोम्बियंस नामक प्रोटोजोआ से निद्रा रोग होता है। और पैरिया प्रोटोजोआ है, आ, सही होता है, पैरिया दांत में होने वाला है। एंट अमीबा जिंजीवेलिस नामक प्रोटोजोआ से यह होने वाला रोग है पैरिया। यह एक दंत रोग है। सोलहवां क्वेश्चन हमारे लिए है कि कौन सा, अभी जस्ट पीछे हम लोगों ने देखा था सीसी मक्खी से, और यहाँ क्वेश्चन भी है कि कौन सा, किस रोग का वाहक सीसी मक्खी है। अभी तुरंत देखते हैं, है, सीसी मक्खी किस रोग के वाहक थे? पीछे देखा था हम लोगों ने निद्रा रोग का। निद्रा रोग का वाहक था कौन? सीसी मक्खी। अब अमीबी पीचिस को थोड़ा सा मलेरिया के बारे में तो हम लोगों ने तो ठीक से देखा है कि पीछे पीछे कि कैसे कैसे होता है। अमीबी पेचिस को एक नजर देखिए, एंट अमीबा हिस्टोलिका नामक प्रोटोजोआ से होता है। यानी अमीबी पेचिस प्रोटोजोआ से फैलने वाला रोग है, यानी उससे होने वाला रोग है। और कौन, किस प्रोटोजोआ से यह रोग होता है? एंट अमीबा हिस्टोलिका। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस विषाणु के कारण एड्स रोग होता है? AIDS acquired immuno deficiency syndrome. AIDS का फुल फॉर्म क्या होता है? Acquired immuno deficiency syndrome. दुनिया में एक ऐसी बीमारी जिसका के बारे में कहा जाता है कि अभी तक कोई इलाज नहीं हो, संभव हो पाया है, ला इलाज है, सुरक्षा ही बचाव है, यानी आप इससे सुरक्षित रहें, इसी इसमें आपको इसे बच सकते हैं। यह बीमारी जिस वायरस से होती है वह ह्यूमन इफिशियंसी डिफिशियंसी, मतलब आपको ह्यूमन इफिशियंसी जो वायरस होता है ना उसको आ, जो हमारी जो क्षमता होती है रोग से लड़ने की, उसको कम कर देता है, और वह है H I V, human efficiency virus. तो एच I V virus से हमारा ये बीमारी उत्पन्न होती है। कौन सा? एड्स। एड्स के लिए हमको ध्यान, ध्यान में रखना है कि 1 दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष 1 दिसंबर AIDS day, world AIDS day. इसका थोड़ा सा सुधार लेते हैं। इसका नाम होता है full form human immuno, immuno deficiency virus, यानी इम्यून सिस्टम को मतलब क्षतिग्रस्त पहुंचाता है एच I V. और ये सब जो दिखाई दे रहा है H one N one, H one, H one N one पहले देखिए, पहले तो यहाँ थोड़ा ऐसे होगा H one N one. H one N one विषाणु से होता है bird flu, H one N one A H N से होता है स्वाइन फ्लू, और वेरिनेला जेस्टर से होता है छोटी माता, यानी इससे छोटी माता होता है, इससे होता है बर्ड फ्लू, इससे होता है स्वाइन फ्लू, और एच I we से होता है क्या चीज? एड्स। सबके सब वायरस हैं, यानी जितने हैं सबके सब क्या हैं? वायरस हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था? भारत को पोलियो मुक्त घोषित किया गया जिस वर्ष, उस साल ही केंद्र में एनडीए की सरकार आई थी, और सरकार एनडीए की जो आई थी उसके प्रधान, वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी रहे। तो नरेंद्र मोदी जी के शासन की शुरुआत होती है उसी साल भारतवर्ष पोलियो मुक्त होता है। अब आप जरा सा सोचें, अनुमान लगाएं कि नरेंद्र मोदी, मोदी जी का किस वर्ष गद्दी पर बैठना होता है? 2014। पोलियो बड़ा चर्चित रहा है दो बूंद जिंदगी के, और जैसा कि हम सब जानते होंगे कि इसके लिए एक बहुत बड़ा मिशन चलाया गया, किस तरीके से संपूर्ण दुनिया को पोलियो से मुक्त किया जाए, और इस मिशन के लिए यूनिसेफ ने बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया। फिलहाल भारत को कहा जाता है, ऐसे भारत में अभी भी पोलियो वायरस के ड्रॉप पिलाए जाते हैं बच्चों को उससे बचाव के लिए, लेकिन भारत को इससे मुक्त घोषित किया जा चुका है, और यह P one, P two, P three virus से होता है। अब यहाँ हम P one, P two, P three जो लिखे हैं, इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, polio one, polio two, polio, ये वन टू थ्री एक फैमिली में जब एक नया आता है, कोई अगर नया रूप उसका आता है सामने, तो उसका नामकरण करते हुए वन टू थ्री जोड़ दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस रोग का वाहक मादा एनीफिलीज मच्छर है? मादा एनीफिलीज मच्छर, मादा एनीफिलीज मच्छर से जो रोग होता है यानी इस मच्छर के काटने से, वो है कौन सा? मलेरिया रोग होता है। मलेरिया रोग का वाहक है मादा एनीफिलीज मच्छर। देखिए ल्यूकोरिया या ट्रिकोमोनांच वेजियानालिस, वेजिनालिस, ये प्रोटोजोआ से होता है। कौन? ल्यूकोरिया। यानी इसके बाद है यह एक संक्रामक रोग है और यौन संबंधित रोग है। कौन? ल्यूकोरिया। ल्यूकोरिया अगर पूछा जाएगा कैसा रोग है, तो यौन से यौन संबंधित रोग है, संक्रामक रोग है और यह प्रोटोजोआ से उत्पन्न होता है। जिस प्रोटोजोआ से उत्पन्न होता है वह है ट्रिकोमोनांज वेजिनालिस। क्वेश्चन हमारा अगला है, बीसवां प्रश्न है, एंडीज मच्छर, एंडीज मच्छर या टाइगर मच्छर किस रोग का कारक विषाणु है? यानी किस रोग के कारक विषाणु का वाहक है, यानी किस रोग का जो कारण है उसको यह अपने साथ लाता है, खुद रोग नहीं लाता। यानी कहने का अभिप्राय है कि ये रोग का वाहक केवल है, अर्थात अपने साथ रोग के कारणों को लाता है। और इससे जो लाता है, इससे जो होता है बीमारी, वह है डेंगू। खास मच्छ, ये खास टाइप के मच्छर हैं, बड़े ऊंचाई पे मिलते हैं, सामान्यतः कम ऊंचाई पे नहीं मिलते, ज़्यादा ऊंचाई पे मिलते हैं और ज़्यादा साफ सुथरे जगह पर रहते हैं, इसीलिए तो टाइगर मच्छर हैं। साफ सुथरे जगह पर रहते हैं, साफ जल जल में रहते हैं, स्वच्छ जल में रहते हैं। थोड़ा नज़र हम डालते हैं डेंगू पर। डेंगू DENV, इसको ऐसे भी कहते हैं डेंगू वायरस। क्या चीज़? DEN से डेंगू मानिए, डेंगू वायरस। अब इसके जो वर्जन है उसमें DENV1, DENV2, DENV3, DENV4 है। तो DENV family से ये वायरस फैमिली है और इससे डेंगू ज्वर होता है। खसरा या रूबियोला, खसरा को ही हम लोग कहते हैं रूबियोला। यह भी एक विषाणु जनित रोग है और किस बीमारी से यह होता है? तो होता है मोरीबिली, मोरीबिली से होता है। और बर्ड फ्लू और इन्फ्लुएंजा को हम लोग पीछे देख चुके हैं। अगला देखते हैं हम लोग, किस रोग में आंत में घाव हो जाता है? आंत में घाव होता है आपका जिस रोग में, वह रोग है अतिसार। नाम से देखिए, इसको ऐसे भी देखिए ना, आंत में घाव हो जाना, आंत का सड़ जाना, अतिसार, आंत में घाव है। अब रूबियोला है, वेटुलिज्म है, रूबियोला का जिक्र पीछे हुआ। वेटुलिज्म देखते हैं, विषाणु जनित रोग, सॉरी जीवाणु जनित रोग है। और कोलेस्ट्रीडियम बिटुलिनम, कोलेस्ट्रीडियम बीटुलिनम नाम के जीवाणु से यह रोग होता है और इसमें प्रभावित अंग किसको प्रभावित करता है? पाचन तंत्र को प्रभावित कर देता है। कहा जाएगा कि बेटुलिज्म किसको प्रभावित करता है? पाचन तंत्र को प्रभावित करता है। सवाल बाईसवां नंबर क्वेश्चन है और क्वेश्चन है आपके सम्मुख, किस रोग से श्वसन तंत्र प्रभावित होता है? श्वसन तंत्र को प्रभावित करने वाला आ, रोग है निमोनिया, फेफड़ा को प्रभावित कर देता है। देखिए, और पीछे हम लोग इसका जिक्र किए थे, सुजाक जो है वह निसेरिया गोनोरिया, निसेरिया गोनोरिया नामक जीवाणु से, यानी कहने निसेरिया गोनोरिया क्या है? जीवाणु है। निसेरिया गोनोरिया नामक जीवाणु से सुजाक रोग होता है और यह एक यौन टाइप रोग है, यानी एक यौन रोग है। क्वेश्चन था हमारा कि किससे तो स्वतंत्र तंत्र प्रभावित होता है, तो वह था हमारा निमोनिया। सवाल हमारे लिए अब अगला आ गया है, टीनिया कैपिटिस कवक द्वारा होने वाला रोग का नाम क्या है? टीनिया कैपिटिस से जो रोग होता है, पहले देखिए ये कवक के द्वारा सारे रोग जो आपको ये दिखाई दे रहे हैं वो कवक जनित ही है। गंजापन, दाद, खाद नहीं होगा यहाँ, खाज होगा। क्या हुआ है? खाज। दाद, खाज, दम्मा, ये सब के सब जो है से किससे होते हैं? कवक से होते हैं। अब थोड़ा कवक पर नजर डाल लेते हैं। गंजापन, दाद, खाज, दम्मा, टेनिस कैपिटिस से होते हैं गंजापन, यही है शायद, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा यह। दाद किससे होते हैं? माइक्रोस्पोरम एंड ट्राइफोफाइटन। उसके बाद एस्केरस एस्केबीज से होते हैं खाज। खाज ऐसे बीमारी ठंडा उंडा के समय में ज्यादातर ये बीमारी लोगों में होते हैं, जब कवक शरीर की त्वचा पर बैठ जाता है और तब नोचनी जिसको देहात में कहते हैं, और उसके लिए जो उत्तरदायी कवक है वह है एस्केरस एस्केबीज। उसके बाद है दम्मा, एस्परजिलस फ्यूमिगेटस। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन है स्क्रीन पे, निम्न में कौन प्रोटोजोआ जनित रोग है? प्रोटोजोआ से जनित। टाइफाइड तो जीवाणु से है, टाइफाइड जीवाणु हो गया। लेप्रोसी भी जीवाणु हो गया, लेप्रोसी मतलब जिसको कोढ़ बोलते हैं। टाइफाइड तपेदिक भी बोलते हैं, देखते हैं इसका टाइफाइड तपेदिक। हर्पीज भी जीवाणु है, हर्पीज जीवाणु, तो बच गया कौन? पैरिया। पैरिया है प्रोटोजोआ।
किस सूक्ष्म जीव से प्लेग रोग उत्पन्न होता है? प्लेग की महामारी कभी भारतवर्ष में काफी रहा और भारत में एक अठारह सौ संतानवे ईस्वी में एक परिवार के तीन सदस्यों को फांसी दी गई थी पूना षड्यंत्र केस में, चापेकर बंधुओं को। तो उनका रिश्ता प्लेग अधिकारी की हत्या से थी। तो ध्यान में रखना है, अठारह सौ संतानवे ईस्वी, चापेकर बंधु, पूना षड्यंत्र केस। तो एक वक्त था कि प्लेग की महामारी, प्लेग महामारी के कारण, और ये बहुत ज्यादा भारतवर्ष में, भारतवर्ष में बहुत तबाही मचाते रहता था। सुनते हैं, कहा जाता है कि गांव के गांव तुरंत साफ हो जाते थे, इतनी बड़ी महामारी थी प्लेग की। और यह जीवाणु द्वारा उत्पन्न है और यह जी इसका जीवाणु जो है वह है वारुचुरेला पेस्टिस, चूहा पर। चूहा में आप इसके भी जीवाणु ज़्यादा देखते थे। जिसके घर में चूहा मरा हुआ गिरता था तो वहाँ उसको समझा जाता था कि उसके जीवाणु उसमें है और काफ़ी तेज़ी से यह फैल जाते थे। अगला क्वेश्चन हमारे लिए है रिकेटसी, रिकेटसी प्रोवाजेकी, रिकेटसी प्रोवाजेकी जीवाणु से उत्पन्न होने वाला रोग कौन है? टाइफाइड फीवर। टाइफाइड एक बुखार, बुखार है, बहुत कह सकते हैं कि बहुत ही ऐसा बुखार जो काफी मुश्किलात पैदा करता है और इसका इसके लिए उत्तरदायी है रिकेटसी प्रोवाजेकी। सत्ताईसवां प्रश्न हमारे लिए है, कौन श्वसन तंत्र को प्रभावित नहीं करता है? ध्यान में रखना है, इसमें से यह देखना है कि श्वसन तंत्र को प्रभावित नहीं करता है। तो लेकिन हमें लगता है कि सब श्वसन तंत्र को प्रभावित करता, करने वाला है, तो आंसर धोखा से उसमें प्रिंट मिस्टेक है, इसको हम लोग कर देते हैं ये, यानी सब के सब श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। स्वाइन फ्लू, बर्ड फ्लू, जुकाम, अर्थात कि इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दिस, सारा फ्लू श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। हुकवर्म रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? हुकवर्म रोग से प्रभावित होता है हमारा हाथ। तो अब उनतीसवां सवाल है हमारा, जीवाणु की खोज का श्रेय किसको जाता है? जीवाणु की खोज का श्रेय ल्यूवेनहॉक को जाता है, फंक साहब का विटामिन से रिश्ता है। कोको साहब ने प्रकाश के वेग की, की, की गणना की थी। और न्यूटन के हिस्से में तो बहुत आविष्कार खोज हैं, लेकिन जो मुख्य रूप से लोग जानते हैं वो गुरुत्वाकर्षण का है। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम नियम इन्होंने दिया, फिर गति के वर्णन यानी गति से संबंधित नियम दिया, फिर बहुत सारे खोज हैं, क्या उनके बारे में चर्चा किया जाए, इसकी चर्चा हम कभी बाद में करेंगे। उनको लेकर सवाल नंबर तीसवां देखते हैं। जोन्स साल्क की खोज है। जोन्स साल्क वैज्ञानिक का नाम है, इन्होंने क्या खोजा था ये आपको बताना है। तो जोन्स साल्क की खोज है पोलियो का जो टीका आया वह पोलियो का टीका की खोज था जोन्स साल्क का। चेचक का टीका एडवर्ड जेनर ने दिया था और इंसुलिन की खोज बैंटिंग एंड बेस्ट ने की थी। इंसुलिन की खोज बैंटिंग एंड बेस्ट ने, चेचक का टीका एडवर्ड जेनर ने, और जोन्स साल्क ने क्या दिया था, पोलियो टीका दिया था। ये तीस सवाल थे इससे रोग कारक और रोग से प्रभावित होने वाले अंग और साथ साथ चिकित्सा जगत में होने वाले प्रमुख खोज को लेकर। इन तीस प्रश्नों के साथ आप थोड़ा सा अपना अभ्यास करेंगे और इससे आप तीस के अलावे भी कई ऐसे हैं सूचना जिसको आप समझ सकते हैं, जान सकते हैं। हम अगले वीडियो में आपके बीच फिर उपस्थित होंगे, तब अगले किसी टॉपिक यानी किसी दूसरे टॉपिक पर हम आपके साथ तीस महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ बने, हम तीस महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ आएंगे। बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।